नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशीष धनगर और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल the Ahilya Dastak. साथियों, लंबे समय से मैं लगातार बहुजन समाज की आवाज़ को बुलंद कर रहा हूं। बहुजन समाज का मतलब मेरा ये है कि दबे कुचले शोषित और वंचित समाज के हक अधिकार की आवाज़ को उठाने का लगातार प्रयास कर रहा हूं। आपको बता दें साथियों, यूपी में 9 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होना है। <coughs> इन्हीं विधानसभा सीटों के उपचुनाव को लेकर के लगातार हम लोग चर्चाएं कर रहे हैं, लगातार तमाम चीज़ों को हम लोग डिस्कस करने का प्रयास करते हैं। आज का ये वीडियो बिल्कुल अलग है, वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें, बिल्कुल एंड तक देखें। साथियों, आपको बता दें कि करहल विधानसभा पर उपचुनाव होना है। उस उपचुनाव को लेकर के सभी पार्टियां लगभग अपना अपना प्रयास कर रही हैं। वो कहते हैं साथियों कि संघर्षों के साय में इतिहास हमारा पलता है, जिस ओर जबानी चलती है उस ओर जमाना चलता है। साथियों, ये कहने का मतलब मेरा बिल्कुल साफ है कि लखनऊ की धरती से चलकर के एक नौजवान करहल की धरती पर पहुंचेगा और उत्तर प्रदेश के इन उपचुनाव में विधानसभा करहल से वो अपनी दावेदारी, अपनी ताल ठोक चुका है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं राष्ट्रीय समाज पार्टी प्रदेश सचिव की श्यामा पाल जी। श्यामा पाल जी भले ही पैसे से ज़्यादा मजबूत ना हो, लेकिन हौसले से बहुत मजबूत हैं। श्यामा पाल जी लगातार एक कोशिश कर रहे हैं कि करहल विधानसभा से उपचुनाव में जिस प्रकार से ताल ठोकी है, उनकी पार्टी राष्ट्रीय समाज पार्टी एक लंबे समय से यूपी के अंदर भी काम कर रही है और एक अच्छी विचारधारा को लेकर के चल रही है। महादेव जानकर पूर्व कैबिनेट मंत्री, भारत के एक बड़े नेता हैं और उन्हीं की पार्टी के उत्तर प्रदेश के प्रदेश सचिव श्यामा पाल जी करहल विधानसभा से ताल ठोक चुके हैं। मैंने श्यामा पाल जी से बातचीत की, उनके विचार जाने तो साथियों मुझे बड़ा अच्छा लगा कि उन्होंने भी कहा कि हम दबे कुचले शोषित और वंचित समाज के हक अधिकार की आवाज़ को उठाना चाहते हैं। और कहीं ना कहीं साथियों ऐसा देखा गया है, लोगों का ये भी कहना है कि चाहे कोई भी विधानसभा हो, लोकसभा हो या फिर कोई भी क्षेत्र हो, जैसे पहले राजतंत्र चलता था जब राजाओं की इच्छा के विरुद्ध कोई भी काम नहीं हुआ करता था, वैसे ही आज आज साथियों आज लोकतंत्र में भी कुछ लोग राजतंत्र चलाने का प्रयास कर रहे हैं। ऐसे लोगों को श्यामा पाल जी सबक सिखाने के लिए करहल विधानसभा उपचुनाव में आने वाले हैं और पूरे जोर शोर से करहल विधानसभा के लिए श्यामा पाल जी तैयार हो चुके हैं। श्यामा पाल जी के लिए राष्ट्रीय समाज पार्टी पूर्ण रूप से सपोर्ट भी कर रही है और राष्ट्रीय समाज पार्टी के बैनर तले श्यामा पाल जी विधानसभा करहल के उपचुनाव में अपनी ताल ठोकने का काम करेंगे और तमाम विरोधियों के होश उड़ाने का काम करेंगे। श्यामा पाल जी का साफ तौर पर यह भी कहना है कि हम केवल जीतने के लिए नहीं लड़ रहे हैं, हम इसलिए लड़ रहे हैं ताकि लोग हमारे संघर्षों को जानें कि एक श्यामा पाल जी, एक नौजवान, तमाम दबे कुचले शोषित और वंचित समाज के हक अधिकार के लिए किसी से भी भिड़ने को तैयार था। इतिहास में ये दर्ज हो जाएगा। तो साथियों, कुल मिलाकर के आप लोगों का इस विषय पे क्या सोचना है, क्योंकि एक तरफ बहुजन समाज पार्टी शाक्य समाज पर दांव लगा चुकी है, कहीं ना कहीं ये बड़ा गहराई से यदि देखा जाए तो दो पत्ते कहीं ना कहीं साफ तौर पे दिख चुके हैं साथियों। एक तरफ राष्ट्रीय समाज पार्टी से श्यामा पाल जी और दूसरी तरफ बहुजन समाज पार्टी ने शाक्य समाज पर दांव लगा करके कहीं ना कहीं इस गेम को मोड़ने का काम किया है। इससे कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी और भारतीय जनता पार्टी को मुसीबत खड़ी हो सकती है। आप लोगों का इस पूरे वीडियो पे क्या सोचना है कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दीजिएगा। हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।